हेलो दोस्तों, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है oliveboard यूट्यूब चैनल पर। जैसे कि SBI Clerk Prelims का पेपर हो चुका है और अब मेंस की तैयारी कर रहे हैं और जगह जगह आपने देखा भी होगा कि ओवरऑल अटेम्प्ट क्या होने चाहिए या एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या है। देखो, कट ऑफ को एकदम से प्रेडिक्ट नहीं कर सकते, लेकिन हाँ कहीं ना कहीं अटेम्प्ट्स को थोड़ा सा हम जान सकते हैं। जैसे अगर बात की जाए तो यहाँ पे जो आपका पाँच जनवरी को जो शिफ्ट था वो एक दो तीन शिफ्ट तक तो सारी चीज़ें समान थी क्वांट को छोड़कर। क्वांट में सिंप्लीफिकेशन ऑलवेज सारी शिफ्ट में टफ आया, तो क्वांट तो सारी शिफ्ट में ही मॉडरेट था, सारे डेज में मॉडरेट था, ठीक है। इसमें तो कोई गुंजाइश वाली बात नहीं है, मॉडरेट टू हाई था, जिसमें थर्टी प्लस तो सोच ही नहीं सकते, मतलब बीस से पच्चीस का एवरेज आपका आ रहा था, बीस का एवरेज सबसे ज़्यादा आया, तो अठारह से बाईस का जो एवरेज है अटेम्प्ट का वो वहाँ पे देखने को मिला। किसी का तेईस हो गया, चौबीस हो गया, लेकिन बीस बीस इक्कीस बीस इक्कीस ऐसे देखने को मिला था। रीजनिंग ने जान बचाई, जो कि सारी शिफ्ट में कहीं ना कहीं reasoning in comparison to other shift, चाहे हम क्वांट की बात करें, इंग्लिश की बात करें, तो रीजनिंग कहीं ना कहीं ऐसा था जहाँ पे अगर रीजनिंग में आपने अच्छा अटेम्प्ट किया तो ओवरऑल आप खींच के ले जाओगे। जैसे फॉर एग्जांपल रीजनिंग में किसी ने थर्टी किया, थर्टी टू किया, थर्टी थ्री किया, अट्ठाईस तीस, तो कहीं ना कहीं इसमें अगर हम देखें तो पच्चीस से तीस जनरली देखने को मिला, लेकिन किसी किसी ने थर्टी प्लस भी किया, जिससे कि वो ओवरऑल कट ऑफ को, ओवरऑल जो अटेम्प्ट है उसको खींच के ले जाएंगे। तो रीजनिंग समहाउ आसान था, जिसने in comparison to other shift अगर रीजनिंग में भी आपके अटेम्प्ट कम है तो फिर दिक्कत वाली बात है, और रीजनिंग में अगर आपने अच्छा अटेम्प्ट किया तो ओवरऑल कहीं ना कहीं वो कवर करने की कोशिश रीजनिंग से हो सकती है, ठीक है। इंग्लिश पहले दिन अगर हम देखें तो वन फर्स्ट सेकंड थर्ड में बहुत ज़्यादा टफ चीज़ें नहीं थी, फोर्थ शिफ्ट से चीज़ें इंग्लिश में भी टफ आने लगी और इंग्लिश भी कहीं ना कहीं मॉडरेट लेवल का। पहले दिन अगर माने पाँच जनवरी को इजी टू मॉडरेट था, लेकिन अगर हम छः जनवरी को बात करें या ग्यारह जनवरी की बात करें तो इंग्लिश टफ था, और ग्यारह जनवरी को तो इंग्लिश ज़्यादा टफ हो गया, जिसमें पैराजम्बल बहुत ही टफ होने लगा। इंग्लिश का लेवल भी बढ़ गया था, ग्यारह जनवरी को इंग्लिश का लेवल बढ़ा, छः को भी इंग्लिश का लेवल बढ़ा, इवन पाँच तारीख को शाम की शिफ्ट से ही इंग्लिश का लेवल बढ़ गया था, ठीक है। तो कहीं ना कहीं दो शिफ्ट परेशान करती नजर आई, जिसमें सबसे ज्यादा परेशान किया क्वांट ने, सिंप्लीफिकेशन ने, और पांच जनवरी को एक दो शिफ्ट के बाद फिर कैसलेट भी आने लगा, जिसकी वजह से और परेशानी आने लगी। तो कहीं ना कहीं जैसे फर्स्ट शिफ्ट में, सेकंड शिफ्ट में स्टार्टिंग जब पेपर का हुआ तो एक डीआई आ रहा था, वो कहीं ना कहीं कर पा रहे थे, बीस पच्चीस तक अटेम्प्ट जा रहे थे। क्वांट में फिर कैसलेट भी आने लगा, सिंप्लीफिकेशन ऑफकोर्स टफ था, जो कि बहुत ही मुश्किल हो रहा था, टाइम टेकिंग था, सवालों को करना बहुत मुश्किल हो रहा था, और क्वांट में बीस प्लस अटेम्प्ट करना एक अपने आप में बहुत मेहनत हो रही थी, ठीक है। लेकिन जहां इंग्लिश जिन बच्चों का समहाव अच्छा था वो भी पच्चीस तक ही अटेम्प्ट कर पा रहे थे, ठीक है। कुछ कुछ ने पच्चीस प्लस भी किए, लेकिन बीस से पच्चीस का जनरली अटेम्प्ट देखने को मिला, बीस से बीस इक्कीस बाईस, बीस इक्कीस बाईस ऐसा देखने को जनरली मिला था इंग्लिश में। तो ओवरऑल अगर हम बात करते हैं इसमें, ओवरऑल अगर हम गुड अटेम्प्ट की बात करते हैं, देखो दो तरह की चीजें, नॉर्मलाइजेशन यहाँ पे होगा और आपका किसी किसी टफ शिफ्ट में आया जहाँ पे इंग्लिश भी टफ था, क्वांट भी टफ था। तो अगर हम डिफिकल्ट शिफ्ट की बात करते हैं डिफिकल्ट शिफ्ट की अगर हम बात करते हैं जहाँ पे क्वांट भी टफ था और इंग्लिश भी टफ था, तो डिफिकल्ट शिफ्ट में आपके 70 से 75 अगर आपके अटेम्प्ट हैं तो अपने आप में बहुत अच्छे अटेम्प्ट है, गुड अटेम्प्ट है। ठीक है, मैं ओवरऑल बात कर रहा हूँ, स्टेट वाइज बात नहीं कर रहा हूँ, एक ओवरऑल। और अगर आपका थोड़ा सा इजी शिफ्ट में आपका अगर एग्जाम था, नॉर्मलाइजेशन होगा, तो कहीं ना कहीं आपके जो है आ, कह सकते हैं कि भाई तिहत्तर से अस्सी आपका जो है एक अपने अपने आप अटेम्प्ट जाए, अच्छे अच्छा अटेम्प्ट है। कहीं कहीं पे देखने को अस्सी प्लस भी अटेम्प्ट किया है बच्चों ने, ऐसा नहीं अस्सी प्लस भी अटेम्प्ट किया है, लेकिन अस्सी तक अगर आप अटेम्प्ट कर रहे हैं और ये आपका जो टफ शिफ्ट है उसमें सत्तर बहत्तर भी अगर, अगर आपके अटेम्प्ट है तो आपको मेंस की तैयारी करनी चाहिए, क्योंकि नॉर्मलाइजेशन होगा और उसके अकॉर्डिंग तो सेवेंटी से अगर हम बिलो की बात करते हैं तो कहीं ना कहीं वो एक अच्छे अटेम्प्ट नहीं माने जाएंगे, ठीक है, जनरल कैटेगरी पॉइंट ऑफ व्यू से। लेकिन सेवेंटी प्लस अगर आप जा रहे हैं, सेवेंटी फाइव प्लस आप जा, अगर आप जा रहे हैं तो कहीं ना कहीं सेवेंटी एट, एट्टी, एट्टी टू में आप जा रहे हैं तो फिर बहुत ही अच्छा अटेम्प्ट है। टफ शिफ्ट में in comparison to easy shift अगर आपके पाँच छः सात अटेम्प्ट कम रह गए हैं तो भी आपका अच्छा अटेम्प्ट माना जाएगा, ठीक है। तो ये आपकी नॉर्मलाइजेशन होना ही होना है। तो मेरा कहने का मतलब क्या है कि जिनका भी सेवेंटी प्लस है उनको मेंस की तैयारी करनी ही करनी चाहिए और होप फॉर द बेस्ट, ठीक है। और लास्ट ईयर का जो भी कट ऑफ है, जैसे आपने देखा लास्ट ईयर कट ऑफ आप देखना तो लास्ट ईयर के कंपैरिजन में पेपर थोड़ा सा टफ था, ठीक है, पेपर टफ था। जब हम क्वांट की बात करें या हम इंग्लिश की बात करें तो लास्ट ईयर के कंपैरिजन में चाहे आप यूपी के कट ऑफ की बात करें, किसी अदर स्टेट के कट ऑफ की बात करें, तो उससे कट ऑफ कहीं ना कहीं एक या दो नंबर कम होने के चांसेस है, ठीक है, क्योंकि पेपर क्या था, टफ था, तो कट ऑफ कहीं ना कहीं थोड़ा सा कम भी होगा, वैकेंसी में भी डिफरेंस है, इसलिए आप मेंस की तैयारी प्रॉपर तरीके से करिए। अगर जिनके अटेम्प्ट इनसे कम है तो कहीं ना कहीं उनको फिर दोबारा से दो हज़ार चौबीस के लिए लगना होगा अभी से। अब जब दो हज़ार चौबीस की बात कर रहे हैं तो रीजनिंग के लिए जैसे कि बहुत सारे बच्चे पूछते रहते हैं, तो मेरा Radhik reasoning special batch for banking, Radhik reasoning special batch for bank दो हज़ार चौबीस के लिए मेरा बैच आ रहा है। ये प्राइस थोड़ा ज़्यादा दिख रहा है, नहीं इसको आज कम कर दिया गया है तीन दिन के लिए, तो मकर संक्रांति ऑफर की वजह से तीन दिन के लिए कम कर दिया गया। इसमें मैं seventy plus hours live classes लूंगा, रिकॉर्डिंग आपको मिलेंगी, वन ईयर की वैलिडिटी है और इसमें प्रैक्टिस क्वेश्चन सारे मिलेंगे, प्रॉपर तरीके से आपको सारी चीज़ चलेंगी। मंडे टू फ्राइडे इसकी लाइव क्लासेज चलेंगी, इवनिंग में आपकी लाइव क्लासेज चला करेंगी और प्रॉपर तरीके से मैं इसमें सारा सिलेबस कराने वाला हूँ, ठीक है। यहाँ पे अगर आप देखें oliveboard पे अगर आप जाएंगे तो oliveboard पे आप जाओगे, कोर्सेज में आप जाओगे, कोर्सेज में बाय फैकल्टी आपको सर्च करना होगा, ठीक है। बाय फैकल्टी आप सर्च करोगे तो आप नीचे स्क्रॉल करोगे इसको, और स्क्रॉल करने के बाद आपको यहाँ देखिएगा Radhik reasoning bank special for दो हज़ार चौबीस, ये बाईस जनवरी से स्टार्ट हो रहा है दोस्तों। इस पर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको लिखा हुआ है सेवेंटी प्लस आवर्स की आपको क्लासेस मिलेंगी, ठीक है। सारा सिलेबस इसमें होगा, सारे बैंकिंग इंश्योरेंस एग्जाम को मैं टारगेट करूंगा और ये मई में जाके खत्म होगा। सीधी सी बात है, प्रॉपर तरीके से मैं सारी चीज चलनी है। यहाँ पे आप सब्सक्राइब करोगे परचेज करने के लिए तो इसका फी कम कर दिया गया, आज ही कम किया है। इसका फी पहले चौदह सौ निन्यानवे था, लेकिन तीन दिन के लिए इसको कम कर दिया गया, जैसे बच्चों की डिमांड आ रही थी।
ग्यारह सौ निन्यानवे है, जिसमें भी आप क्या करोगे, वैलिडिटी लिखी है ट्वेल्व मंथ की, ठीक है, एक साल की वैलिडिटी है। Have a coupon code पूछेगा आपसे, आपको कूपन कोड डालना है, जैसे आपने डाला RKR और कूपन कोड आपने डाला, रिडीम किया, तो सात सौ उन्नीस रुपये में ये कोर्स है जिसका एक साल का वैलिडिटी है। सारे बैंकिंग इंश्योरेंस एग्जाम को प्रीलिम्स प्लस मेंस इसमें मैं कवर करूंगा। तो जो भी इंटरेस्टेड है आप इस कोर्स को, इस कोर्स में एनरोल करें। तीन दिन का ये ऑफर है, ठीक है, और उसके बाद ये ऑफर खत्म हो जाएगा और फिर इसमें डिस्काउंट भी कम होगा, प्राइस इसका बढ़ा दिया जाएगा। तो प्राइस इसका कम रखा गया है जिससे कि बहुत सारे बच्चों को बेनिफिट मिल सके। तीन दिन तक आप इसको एनरोल कर सकते हैं और सारी चीज़ों को बेहतरीन तरीके से इसमें पढ़ा जाएगा। फिर आपको अलग से कोई भी रीजनिंग का कोर्स परचेज करने की जरूरत नहीं है बैंक इंश्योरेंस के किसी भी एग्जाम के लिए, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं, इसलिए चिंता ना करें, पढ़ाई पे ध्यान दें, नॉर्मलाइजेशन होगा और मेंस की तैयारी आप बिल्कुल करें अगर आपके सेवेंटी प्लस अटेम्प्ट है और अगर आपकी एक्यूरेसी हंड्रेड परसेंट है। एक्यूरेसी अब आपको पता होगा, अपने आप से देखिए, और लास्ट ईयर के स्टेट जिससे स्टेट से भी आपने अप्लाई किया, लास्ट ईयर के कंपैरिजन में थोड़ा सा देखिए, उससे कट ऑफ कहीं ना कहीं एक या दो नंबर या डेढ़ नंबर कुछ ना कुछ कम जाएगा। पेपर लास्ट ईयर कंपैरिजन थोड़ा सा टफ था। So all the best, thank you so much, Radhe Radhe.